कौन सी पत्री से सीख रहे हैं? याकूब से। ओके, सो आज कौन सा दिन है, कौन सा हफ्ता है जब हम याकूब से सीख रहे हैं? सातवां। अब की बार भाई लोग जोश में हैं। सातवां हफ्ता है जब हम प्रभु के वचन को सीख रहे हैं। कलीसिया में आते हुए हम शायद किसी को पांच साल, दस साल, आठ साल, दो साल हो गए हैं, वचन निरंतर वचन पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे जीवन में एक बड़ा अंतर है। क्या है? बड़ा अंतर है। वो अंतर किस चीज का अंतर है? ज्ञान का अंतर। फिर भी हमारे ज्ञान में अंतर है। हम कहते हैं इतने साल से हम प्रभु को जान, जान चुके हैं, इतने साल से चर्च आते हैं, इतने साल से प्रभु के वचन को हम पढ़ रहे हैं, उसके बावजूद भी हमारे बोलने में, हमारे जो हमने जो ज्ञान सीखा है, बाइबल से जो सीखा है उसमें और हमारे स्वाभाविक जो व्यवहार है उसमें बहुत बड़ा अंतर नजर आता है। दो प्रकार के ज्ञान की बात याकूब करता है। एक ज्ञान है परमेश्वर की तरफ से, स्वर्गीय ज्ञान हम उसको बोल सकते हैं। कौन सा ज्ञान? स्वर्गीय ज्ञान, जो हमें परमेश्वर से मिलता है, जो हमें स्वर्ग से मिलता है। दूसरा जो ज्ञान है वो ज्ञान है दुनियावी ज्ञान, सांसारिक ज्ञान, स्वाभाविक ज्ञान, संसारिक ज्ञान जो हमें संसार से प्राप्त होता है, जो संसार के अंदर हम सीखते हैं, जो संसार तक ही सीमित है, जो सं, जो नाशवान है, उसको बोलते हैं संसारिक ज्ञान। दो प्रकार के ज्ञान की बात यहां पर हो रही है। तो आज हम सीख रहे हैं दो प्रकार के ज्ञान के बारे में। याकूब अध्याय तीन निकाल लीजिए और उसका तेरह से अठारह वचन हम पढ़ेंगे और प्रभु के वचन को हम सीखेंगे। याकूब की पत्री बहुत ही व्यवहारिक पत्री है, बहुत ही व्यवहारिक पत्री है। हमने व्यवहार, हमारे जो व्यवहार है उसके बारे में वो बातें हमें सिखाती, महत्वपूर्ण बातें, बुनियादी बातें हमें सिखाती। अलग-अलग विषयों पर हम सीख चुके हैं। सातवां दिन है आज, हम जब सात प्रकार, सातवें प्रकार का ज्ञान हम यहाँ पर सीख रहे हैं। तो प्रभु का जो वचन है याकूब की पत्री में व्यवहारिक है, प्रैक्टिकल है। तो आज हम सीखेंगे दो प्रकार के ज्ञान के बारे में, ठीक है। आइए निकाल लेते हैं अध्याय तीन तेरह से अठारह वचन। क्या लिखा हुआ है? <clears throat> तुम में ज्ञानवान और समझदार कौन है? जो ऐसा है वह अपने कार्यों को अच्छे चाल चलन से उस नम्रता सहित प्रकट करे जो ज्ञान से उत्पन्न होती है। तुम में जो ज्ञानवान और समझदार, तुम में ज्ञानवान और समझदार कौन है? अगर कोई है कोई बोलता है कि मैं समझदार हूं, मैं ज्ञानवान हूं, तो उसको क्या करना है? वो अपने उस समझदारी को, उस ज्ञान को, अपने कार्यों को अच्छे चलन से, उस नम्रता से प्रकट करे जो ज्ञान से उत्पन्न होती है। कौन से ज्ञान से? परमेश्वर के ज्ञान से, स्वर्गीय ज्ञान से। हालेलुया। शिक्षा देना, प्रचार करना, बाहर किसी भी क्षेत्र में काम करना, उस बुद्धि से आने वाली नम्रता के साथ होना चाहिए। जो भी कुछ हम करें वो नम्रता के साथ में करें। क्या कह रहा है? तुम कार्यों के द्वारा उस नम्रता सहित प्रकट करो जो किससे आती है? जो ज्ञान से उत्पन्न होती है। स्वर्गीय ज्ञान कैसा ज्ञान है? स्वर्गीय ज्ञान कैसा ज्ञान है? स्वर्गीय ज्ञान हमें नम्र बनाता है। पहली बात लिख लीजिए, स्वर्गीय ज्ञान जो है वो हमें नम्र बनाता है। ईश्वरीय ज्ञान, जो परमेश्वर का जो ज्ञान है, बाइबल का जो ज्ञान है, जो हम अपने जीवन में सीखते हैं, अपनाते हैं, पढ़ने के द्वारा, सुनने के द्वारा, वो ज्ञान, बाइबल का ज्ञान, परमेश्वर का ज्ञान हमें नम्र बनाता है। क्या बनाता है? नम्र बनाता है, दीन बनाता है। हालेलुया। और ये नम्रता जो है हमारे जीवन के हर क्षेत्र में नजर आएगी। मैं परमेश्वर का ज्ञान मैंने पाया है, परमेश्वर का ज्ञान अगर मैंने पाया है तो परमेश्वर का ज्ञान ने मुझे कैसा बना दिया? नम्र बना दिया, क्योंकि परमेश्वर का ज्ञान नम्र हमें बनाता है। और ये जो नम्रता है मेरे जीवन के हर क्षेत्र में नजर आएगी। आपके घर में ये नम्रता नजर आएगी, आपके परिवार के बीच में ये नम्रता नजर आएगी, आपके कार्यस्थल में जहां पर आप कार्य करते हैं ये नम्रता नजर आएगी जो परमेश्वर के ज्ञान से आपने पाई है। आपके जो बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं वहां पर वो आपके बच्चों के जीवन में जितने भाई यहाँ पे स्कूल जाते हैं, आपके स्कूल में परमेश्वर के ज्ञान से प्राप्त नम्रता वहां पर दिखाई देगी। हमारे जीवन के हर क्षेत्र में परमेश्वर का ज्ञान अगर हमने पाया है तो हमारे जीवन से नम्रता नजर आएगी। हालेलुया। दो प्रकार के ज्ञान के बारे में हम सीख रहे हैं। हमारे काम करने का तरीका बता देता है कि हम कितने ज्ञानवान और समझदार हैं। हमारे जीवन के क्षेत्र के बारे में बात कर रहे हैं ना हम, काम में, स्कूल में, जहां पर हम नौकरी करते हैं वहां पर हमारे कार्य करने के तरीका बताता, बता देता है कि हम कितने ज्ञानवान और समझदार हैं। हमारा बात करने का तरीका बता देता है कि हम कितने ज्ञानवान और समझदार हैं। हमारे निर्णय लेने का तरीका, जो हम फैसले, बड़े-बड़े फैसले अपनी जिंदगी में लेते हैं, वो बता देता है कि हम कितने ज्ञानवान और कितने समझदार हैं, कि हम कितना परमेश्वर का ज्ञान हमने अपने जीवन में अर्जित किया है, कितने परमेश्वर के ज्ञान को हमने अपने जीवन में ग्रहण किया है, आने दिया है। हालेलुया।
तो परमेश्वर का ज्ञान हमें क्या बनाता है? नम्र बनाता है। बाइबल कहती है ना कि परमेश्वर का जो वचन है वो दो धारी तलवार के समान है। कैसा है? दो धारी तलवार के समान। जब आप उस ज्ञान को अपने जीवन में लागू करते हैं, जब हम उस बाइबल की परमेश्वर के ज्ञान को अपने जीवन में कार्य करने देते हैं, वो हमें काटता है, हमें छांटता है। दो धारी तलवार के समान है वो तलवार काटती छाटती है। वो वचन हमारे जीवन में जब हम एक्सेप्ट करते हैं, स्वीकार करते हैं, तो वो हमें काटता छाटता है, हमें परिवर्तित करता है, हमें शुद्ध करता है, हमें एक नया व्यवहार प्रदान करता है, हमारे जीवन में नम्रता को लेकर आता है। हालेलुया। लेकिन कब आती है ये हमारे जीवन में परिवर्तन? कब आती है? हमारा जो जीवन है वो नम्र कब बनता है? जब हम उसको काम करने देते हैं। परमेश्वर के वचन को जब तक अपने जीवन में हम काम करने नहीं देंगे, वो काम नहीं करेगा। जब तक हम उसके वचन को जीवन में काम करने नहीं देंगे, वो काम नहीं करेगा। परमेश्वर किसी के साथ जबरदस्ती नहीं करता। हमें अपने आप को वचन की अधीनता में देने की जरूरत है, अपने आप को परमेश्वर की अधीनता में देने की जरूरत है। और अधीनता आसान नहीं होती, अधीनता आसान नहीं होती, बहुत मुश्किल होती है। क्यों? क्योंकि ये संसारिक ज्ञान जो हमारे अंदर है ना, ये हमें अधीनता को स्वीकार करने देता ही नहीं है। हमारा अहम आड़े आ जाता है, हमारा घमंड आ, सामने आ जाता है, संसारिक ज्ञान का जो आनंद है वो सामने आ जाता है। हमारे जीवनों में परमेश्वर के वचन को कार्य करने ही नहीं देता। अधीनता की जरूरत है। अगर आप सच में बदलना चाहते हैं, अपने आप को परमेश्वर की अधीनता में दे दीजिए। अगर आपकी अधीनता में सामर्थ्य है, सच्चाई है, तो सच में परमेश्वर का वचन आप, आपके जिंदगी को बदल देगा। कितनी बार हम प्रार्थना करते हैं, आप में से बहुतों ने प्रार्थना की होगी, मैंने भी बहुत सारी प्रार्थनाएं इस प्रकार करी होगी। आपके जीवन में एक प्रकार का एक पाप है, आपके जीवन में एक गुनाह है, एक गलती है, आप जानते हैं कि यह गलत है, आप उसके लिए प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर प्रभु मेरे, मुझे इस, इस, इस पाप से मुझे निकाल दे, लेकिन फिर से उस पाप में गिर जाते हैं। होता है कि नहीं ऐसे ही? फिर प्रार्थना करते हैं, प्रभु प्लीज मेरी जिंदगी से इस पाप को निकाल दे। आत्मा तैयार है, आत्मा को पता है ये गलत है, और आपको आत्मा ने बता भी दिया कि ये गलत है, आप प्रार्थना भी कर रहे हैं, लेकिन आप उस पाप से निकल नहीं पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप पूरी तरह से संसारिकता के चंगुल में हैं। आप अधीनता को स्वीकार नहीं करते। अधीनता को स्वीकार करना जरूरी है। अधीनता को स्वीकार करना जरूरी है। जक्कई को परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ने देखा और जक्कई को बोला, नीचे आज मैं तेरे साथ खाना खाऊंगा। ये जक्कई एक बहुत बड़ा अधिकारी, लालची, स्वार्थी, दूसरों के हक को मारने वाला, दूसरों के धन को खाने वाला, एक प्रकार का एक बिल्कुल लालची व्यक्ति ये था। लेकिन जब बोला कि आजा नीचे, मैं तेरे साथ खाना खाऊंगा आज, ये इतना बड़ा अधिकारी यीशु मसीह के साथ में चल दिए, खाना खाया, बैठे और परमेश्वर के साथ जब आमना सामना हुआ, इसका जीवन परिवर्तित हो गया। क्या बोला? जिसका भी मैंने लिया है अनुचित तरीके से, मैं लौटा दूंगा। प्रभु ने कहा आज इस घर में उद्धार आया है। प्रभु यीशु मसीह के वचन की अधीनता में वो अपने आप को लेकर आया। कैसे? यीशु ने उसको हुक्म दिया और उसने हुक्म को मान लिया। यीशु ने कहा आजा, उसने कोई आनाकानी नहीं की, वो उसके पीछे हो लिया। यीशु की अधीनता को उसने स्वीकार किया। उसी प्रकार मत्ती के बारे में भी है, चुंगी लेने वाला मत्ती, प्रभु यीशु ने कहा मेरे पीछे हो ले। उठ के वो चौकी से, चुंगी लेने वाली चौकी पे वो बैठा, वहां से उठकर यीशु मसीह के पीछे हो लिया और उसके जीवन का परिवर्तन भी हम देख सकते हैं। अधीनता स्वीकार की, उसका जीवन बदल गया। जब तक हम परमेश्वर की अधीनता को स्वीकार नहीं करेंगे, जब तक अपने आप को उसकी अधीनता में नहीं दे देंगे, हम अपने जीवन में परिवर्तन नहीं दे, देख सकते। तो बाइबल का वचन जो है यहां पर लिखा है कि स्वर्गीय ज्ञान जो है, जो परमेश्वर का ज्ञान जो है, वो हमें नम्र बनाता है। आप नम्र तभी बनेंगे जब उस अपने आप को प्रभु के हाथ में दे दोगे। प्रभु मेरी जिंदगी में काम कर, जैसे तूने मत्ती के जीवन में किया, जैसे तूने जक्कई की जिंदगी में किया, जैसे तूने पौलुस की जिंदगी में किया। इतना खूंखार आदमी, खतरनाक आदमी, मारता था लोगों को, स्तिफनुस की हत्या में वो शामिल था, लेकिन यीशु के साम-, साथ आमना सामना हुआ तो इतना बड़ा प्रभु का सेवक बना। आज भी हम उसके वचनों, उसके द्वारा लिखी गई बातों को, अ, बातों से प्रभु के बारे में सीखते हैं। अधीनता जरूरी है। वचन खाली सुनने से, बाइबल में हमने पहले भी सु-, सीखा था ना, सिर्फ वचन के सुनने वाले मत बनो, सुनने वाले अपने आप को क्या देते हैं? धोखा देते हैं, धोखा देते हैं। आपने सुना, आपने उस पर मनन नहीं किया, आपका सुना हुआ बेकार चला गया। आपने सुना, आपने सुने हुए वचन के अंदर अपने लिए कुछ नहीं खोजा, वो वचन व्यर्थ हो गया। जो सीखते हैं हम, जो सुनते हैं, उस वचन से सीखिए। आज परमेश्वर ने इस वचन के द्वारा मुझसे क्या बात की है। और परमेश्वर का वचन जब आता है वो बिना काम करे वापस नहीं लौटता। अगर वचन आपके कानों तक पहुंच रहा है तो सच में आपके लिए उस वचन में कुछ न कुछ जरूर है। खुदावंद का कलाम आपसे बात जरूर कर रहा है। बस ये है, आपको ध्यान देने की जरूरत है कि खुदावंद ने आज मुझसे बात क्या करी। ऐसे फालतू मतलब बैठ बिना सुन तो लिया, अगर अपने मनन नहीं किया, अपने लिए कुछ खोजा नहीं, तो सच में आपका इधर बैठना व्यर्थ हो गया, आपका यहाँ पे आना व्यर्थ हो गया, आपके पैसे व्यर्थ हो गए, किराया लगा के आए हो, पेट्रोल फूक के आए हो। आपके लिए खुदावंद अपने वचन से आपसे बात करता है। आपको पूछना है, आपको पहचानना है कि इस वचन ने आज मुझसे क्या बात की है। इसके लिए भी अधीनता जरूरी है। अपने आप को उसके हाथ में दे दीजिए। हालेलुया। तब हम स्वर्गीय ज्ञान को पाएंगे, तब हम स्वर्गीय ज्ञान को क्या करेंगे? प्राप्त करेंगे। और स्वर्गीय ज्ञान हमें बदल देगा। स्वर्गीय ज्ञान हमें नम्र बनाता है। हालेलुया। 14 में, 14 में क्या लिखा हुआ है? परंतु यदि तुम्हारे हृदय में कटु ईर्ष्या और स्वार्थी आकांक्षा हो तो गर्व न करना और न सत्य के विरोध में तुम झूठ बोलना। मतलब क्या है? कई बारी हम, हमारे अंदर जलन भी है, हमारे अंदर घमंड भी है, हमारे अंदर झूठ भी है, हमारे अंदर स्वार्थ भी है, फिर भी हम दावा करते हैं, पता है मैं चर्च जाता हूं, तुझे पता है मैं वो यीशु मसीह के भवन में जाता हूं, वहां पर प्रभु का वचन सीखता हूं। भाई अगर तू वचन सीखता है तो तेरे अंदर जलन क्यों है? तेरे अंदर झूठ क्यों है? तेरे अंदर स्वार्थ क्यों है? तेरे अंदर घमंड क्यों है? क्योंकि यीशु ऐसा नहीं है। हम करते हैं ना, दावा करते हैं, मैं चर्च में जाता हूं, प्रभु का वचन में पढ़ता हूं, बाइबल में पढ़ता हूं, इतनी बार मैंने बाइबल पढ़ दी, लेकिन उसके बावजूद भी हम घमंड करते हैं। ये झूठ हमारे जीवन में है, स्वार्थ हमारे जीवन में है, फिर भी हम इस बात पे घमंड करते हैं कि हम चर्च जाते हैं, हम मसीही लोग हैं। आपका घमंड व्यर्थ है। आपका घमंड क्या है? व्यर्थ है।
आप झूठ बोल रहे हैं, सत्य के विरोध में झूठ बोल रहे हैं। सत्य के विरोध में झूठ कैसे बोल रहे हैं? एक मुख से कह रहे हो हम चर्च जाते हैं और उसी मुख से हम गालियाँ देते हैं, उसी मुख से हम ऐसे शब्द बोलते हैं जो कड़वे हैं, जो दूसरों की आत्माओं को तोड़ देते हैं। जो हमारे जिंदगियों में घमंड है, फिर हम बोलते हैं हम चर्च जाते हैं। स्वर्गीय ज्ञान घमंडी नहीं बनाता, स्वर्गीय ज्ञान हमें नम्र बनाता है। अगर आज तक हमारा जीवन ऐसा ही है तो सच में स्वर्गीय ज्ञान आपने आज तक नहीं पाया है। स्वर्गीय ज्ञान आप तक पहुँचा तो है, स्वर्गीय ज्ञान पर आपने आज तक गौर नहीं किया है। बाइबल आप रोज पढ़ते हैं, लेकिन बाइबल के वचनों पे आज तक आपने गौर नहीं किया, मनन नहीं किया, आपने कभी ये पूछा ही नहीं, प्रभु आज मैंने जो वचन पढ़ा है इसमें मेरे लिए क्या है, क्या है मेरे लिए? मैं इसको पढ़ रहा हूँ एक कविता के जैसे मैं ना नहीं पढ़ना चाहता, प्रभु बता मैं जो पढ़ रहा हूँ इसमें मेरे लिए क्या है, आज तो इस वचन के द्वारा मुझसे क्या बात करना चाहता है। कभी हमने प्रार्थना ही नहीं, कभी पूछा ही नहीं, कभी ध्यान ही नहीं दिया। अगर हमारे जीवनों में इस प्रकार के हमारा व्यवहार ऐसा है, झूठ, घमंड, स्वार्थ हमारे अंदर है, फिर भी हम बोलते हैं चर्च जा रहे हैं, आप सत्य के विरुद्ध, यीशु के विरुद्ध झूठ बोल रहे हैं। क्या कर रहे हैं? यीशु के विरुद्ध झूठ बोल रहे हैं। स्वर्गीय ज्ञान झूठ बोलने की प्रेरणा आपको नहीं देगा। स्वर्गीय ज्ञान घमंडी होने की प्रेरणा आपको नहीं देगा। स्वर्गीय ज्ञान आपको मतलबी बनना नहीं सिखाएगा। स्वर्गीय ज्ञान आपको नम्र होना सिखाता है। हालेलुया। यह तो वो ज्ञान नहीं जो ऊपर से उतरता है। अगर तुम्हारे दिल में ज-, जलन है, तुम मतलबी हो, तुम स्वार्थी हो, तुम झूठे हो, तो भैया ये ज्ञान वो ज्ञान नहीं है जो स्वर्ग से उतर के आया है, जो ऊपर से उतरता है। पंद्रह में ऐसे लिखा हुआ है, यह तो वो ज्ञान नहीं जो ऊपर से उतरता है, वरन संसारिक, स्वाभाविक और जोर से बोलिए कैसा है? शैतानी है। इमेजिन कीजिए क्या कह रहा है वचन। अगर तुम्हारे अंदर जलन है, मतलबी तुम, मतलबीपन तुम्हारे अंदर है और तुम, अ, झूठे हो, घमंडी हो, तो भैया ये ज्ञान वो नहीं जो ऊपर से आता है। ऊपर का ज्ञान, स्वर्ग का ज्ञान का ज्ञान आपको ऐसी कुछ बातें नहीं सिखाता। ये कैसा, ये कौन सा ज्ञान है बताता है? ये संसारिक, स्वाभाविक और शैतानी है। शैतानी ज्ञान है ये। शैतानी ज्ञान आपको झूठ बोलना सिखाता है, घमंड करना सिखाता है, जलन करना सिखाता है, स्वार्थ आपकी जिंदगी में लेकर आता है। अब सोच के देखिए, जब हम ये बोलते हैं हम चर्च जाते हैं, उसके बावजूद हमारे जीवनों में ये चीजें पाई जाती हैं, लेकिन आज तक हमारा स्वभाव ये बता रहा है कि हम तो यीशु की अधीनता में है ही नहीं, क्योंकि हमारे अंदर जो ज्ञान निकल कर आता है वो तो स्वाभाविक है, संसारिक है और शैतानी है। चर्च में आके भी शैतान की अधीनता में इतने सालों से शैतानी, ये बहुत बुरा वर्ड है। हमारा ज्ञान अगर हमारे अंदर इस प्रकार की बातें जो हमने पढ़ी हैं चौदह में, ये ज्ञान जो है जलन, स्वार्थीपन, ये शैतान का कार्य है, ये शैतान का स्वभाव है, एक मसीही का स्वभाव नहीं है। क्योंकि जहां स्वार्थी आकांक्षा होती है वहां बखेड़ा तथा हर प्रकार की बुराई भी होती है। देखिए कहां से कनेक्ट कर रहा है वो। अगर तुम्हारे हृदय में ईर्ष्या है, स्वार्थी आकांक्षा है, तो ये उस ज्ञान की उपज नहीं है जो तूने ऊपर से पाया है, ये वो ज्ञान नहीं जो ऊपर से है, लेकिन ये संसारिक स्वाभाविक शैतानी ज्ञान है। और जहां शैतानी ज्ञान होता है वहां पर क्या होता है? संसारिक ज्ञान जहां पर होता है वहां पर क्या होता है? जहां पर हमारे स्वभाव से उत्पन्न ज्ञान का बखान हम करते हैं वहां पर क्या होता है? लिखा है सोलह में, क्योंकि जहां स्वार्थी आकांक्षा होती वहां पर बखेड़ा तथा हर प्रकार की बुराई होती है। हर प्रकार की बुराई होती है। दूसरी बात यही है, संसारिक ज्ञान से स्वार्थ, झगड़ा तथा अनेक बुराइयां जीवन में आती हैं। अच्छाई कुछ नहीं आती। संसारिक ज्ञान से बचिए। ईश्वरीय ज्ञान, स्वर्गीय ज्ञान हमें कभी भी गलत रास्ते की ओर हमें अग्रसर नहीं करेगा। गलत रास्ते पर वो हमें कभी भी लेकर नहीं जाएगा। गलत चीजों को इस्तेमाल करने की अनुमति वो हमें कभी भी नहीं देगा। गलत कार्यों में हाथ डालने की अनुमति हमें वो कभी भी नहीं देगा। ईश्वरीय ज्ञान, स्वर्गीय ज्ञान हमें बुद्धिमान बनाता है, परमेश्वर के उद्देश्य को समझने में हमारी मदद करता है। गलत रास्ते पर जाने से वो हमें रोकता है स्वर्गीय ज्ञान। लेकिन संसारिक ज्ञान हमें बुराइयों की ओर लेकर जाता है। अब देखिए ना, इतने सालों से प्रभु में है हम, कुछ इसी याकूब की पत्री सीखते सीखते हमने सीखा था, इतने समय से प्रभु में हैं, चर्च में आ रहे हैं, बाइबल भी पढ़ते हैं, जय मसीह की भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, हाथ उठा के प्रार्थना भी करते हैं, लेकिन गालियां बकते हैं, परमेश्वर का ज्ञान आपको यह अलाउ नहीं करता। ये इस बात का चिन्ह है कि आपने परमेश्वर का ज्ञान आज तक पाया ही नहीं है। अगर पाया है तो आपने गौर नहीं किया, अनदेखा कर दिया। परमेश्वर का ज्ञान कभी भी आपको झूठ बोलने की ओर लेके नहीं जाएगा, लेकिन आज भी हम झूठ बोलते हैं। हम परमेश्वर के वचन को इग्नोर कर रहे हैं, अनदेखा कर रहे हैं। परमेश्वर का वचन हमें बुरी चीजों का इस्तेमाल करने से रोकेगा, लेकिन आज भी बहुत सारे लोग करते हैं। मैं कितने लोगों को देखता हूं, एक बार तो मैं इन्हें यहां पर देखता हूं, जय मसीह की करते हुए देखता हूं, यहां पर देखता हूं, प्रार्थना करते हुए देखता हूं, और वही फिर गलियों में उनको दारू से, नशे से लथपथ में उनको देखता हूं। परमेश्वर का ज्ञान आपको ये सब नहीं सिखाता। अगर आप अपने जीवन में इस, इस प्रकार के कार्य कर रहे हैं, आप संसारिक ज्ञान से प्रभावित हैं, और संसारिक ज्ञान हमें नरक की ओर लेके जाता है। कहां लेकर जाता है? नरक की ओर लेके जाता है। ईश्वरीय ज्ञान हमें परमेश्वर की सही पहचान प्रदान करता है, परमेश्वर के सही उद्देश्य की ओर हमें लेकर जाता है। स्वर्गीय ज्ञान हमें परमेश्वर की जो योजना है उसके अनुसार चलना सिखाता है। इस प्रकार की बातों की ओर हमें नहीं ले जाता। झूठ बोलो, नशा करो, गालियां बको, व्यभिचार करो, गंदी बातों को बोलो, गंदी संगति में बैठो, इस प्रकार का आ, हमें परमेश्वर का वचन प्रेरणा नहीं देता। अगर आप इस प्रकार से करते हैं, आप संसारिक ज्ञान की प्रेरणा से प्रभावित हैं। परमेश्वर के ज्ञान की प्रेरणा ऐसी नहीं है। एक बार की बात है, मैं नया नया विश्वास में मैं आया था और मैं अपने गांव गया और मेरे बहुत सारे मित्र इकट्ठा हो गए। सबसे मिला, हाथ मिलाया, सबसे बहुत खुश खुशी हुई। इतने दिनों के बाद मिलने का मौका मिला, सब लोग बहुत खुश, सब लोग बड़े खुश। भाई चलो यार मिल, आज बहुत दिन बाद मिले हो, चलो घूमने चलते हैं थोड़ा। हम जब गांव में थे तो अपने दोस्तों के संग खेतों में घूमने जाते थे अक्सर, तो बोलो चलो चलते हैं। तो मैं जाने लगा और मैंने एक अपने एक दोस्त के हाथ में दारू की बोतल देखी, ऐसे लहराते हुए वो जा रहे। मैं बोला भाई कहाँ जा रहे हो? बोला आज मस्ती करेंगे। और प्रभु के आत्मा ने मुझे कहा कि इसी वक्त तू वापस हो ले, ये तेरे लिए सही नहीं है। मैं ऐसा भी कर सकता था कि चलो तुम लोग पी लेना, लेकिन मैं तो मैं बैठ जाऊंगा, मैं पीऊंगा नहीं, लेकिन फिर भी उस संगति का हिस्सा तो मैं हूं, वो भी गलत है। लेकिन प्रभु के आत्मा ने कहा वापिस हो ले। प्रभु का ज्ञान जो मैंने थोड़ा बहुत सीखा था उसने मुझे ये प्रेरणा दी कि ये संगति तेरे लिए सही नहीं है। मैं उसी वक्त आधे रास्ते से वापस लौट के आ गया, चाहे भले किसी को बुरा लगे, लेकिन सच में प्रभु का ज्ञान, प्रभु की आत्मा मुझे अगुवाई नहीं करती कि मैं आप लोगों के साथ में जाऊं, क्योंकि आप नशा करोगे।
परमेश्वर का ज्ञान, स्वर्गीय ज्ञान आपको गलत चीजों की ओर अग्रसर नहीं करेगा, गलत चीजों की ओर जाने के लिए प्रेरणा नहीं देगा। स्वर्गीय ज्ञान आपको परमेश्वर की सही पहचान बताता है, सही योजना के अनुसार चलने के लिए आपकी सहायता करता है और आपकी मदद करता है। हालेलुया। अगर आपको सही रीति से परमेश्वर और उसके, अ, योजना को उसको समझना है तो हमें स्वर्गीय ज्ञान की जरूरत है, उसके वचन को पढ़ने की जरूरत है। मैं रजोकरी में वचन बांट रहा था तो मैं, अ, हम यूहन्ना प्र-, प्रकाशित वाक्य से सीख रहे थे और मैं मनन कर रहा था कि परमेश्वर ने इतने बड़े-बड़े प्रकाशन यूहन्ना को दिया और वो उसको तब मिले मतलब जब वो दुनिया से बिल्कुल अलग था, बिल्कुल बाहर पतमुस के टापू पे वो अकेला है। परमेश्वर के इतने बड़े दर्शन को उसने पाया। दुनिया से कटना पड़ता है परमेश्वर की योजना को जानने के लिए, उसके उद्देश्य को समझने के लिए, उसके अनुसार चलने के लिए हमें दुनिया से, दुनिया के ज्ञान से कटना पड़ेगा। दुनिया की जो बुरी संगति है उनसे कटना पड़ेगा। हालेलुया। स्वर्गीय ज्ञान हमें परमेश्वर की ओर लेके जाता है, उसके उद्देश्य की ओर लेके जाता है, उसको पहचानने में हमारी मदद करता है। आजकल हो क्या रहा है, परमेश्वर के वचन को लोग पढ़ना नहीं चाहते, सीखना नहीं चाहते। सबसे पहले क्या चाहिए? चमत्कार। वचन पढ़कर ये नहीं जानेंगे कि परमेश्वर कौन है, परमेश्वर क्या करता है, उसकी योजना क्या है, क्यों वो इस संसार में आया, क्यों उसने अपना लहू बहाया, क्यों उसने अपना बलिदान दिया, वो मेरे जीवन से क्या चाहता है। वचन पढ़कर नहीं सीखना चाहते। बस प्रभु के यीशु मसीह का नाम लिया, बोलते हैं मैंने नाम ले लिया, नाम ले लिया, ज्ञान नहीं लोगे क्या? यीशु का नाम ले लिया लेकिन ज्ञान नहीं लिया। और जो यीशु का नाम ले लेते, ज्ञान नहीं लेते, वो पता क्या करते हैं? वो यूट्यूब पर जाते हैं। कहां जाते हैं? यूट्यूब पर जाते हैं। अब सही ज्ञान उनको है नहीं, पच्चीस हजार का बीज बो के आते हैं। मैं मिला हूं ऐसे लोगों से, मुझे बड़ा दुख हुआ। प्रार्थना करवाने के लिए पच्चीस हजार वहां पर दे के आए हैं, चंडीगढ़ गए थे बहुत बड़ी भीड़ में, दिए भी, प्रार्थना भी नहीं हुई। एक अंकल बड़े निराशा में थे, हम तो गए तो थे, बीज बो कर आए हैं, देखो हमारी पत्नी का नंबर ही नहीं आया, अब तक तो हालत वैसी ही है। आपने ज्ञान नहीं पाया, सिर्फ नाम ले लिया। अगर ज्ञान पाया होता वहां पर नहीं जाते।
यीशु का ज्ञान ये नहीं है, यीशु सिर्फ चंगाई देने नहीं आया, सिर्फ छुटकारे देने नहीं आया, यीशु जीवन देने आया, अनंत जीवन देने आया। क्या करने आया? अनंत जीवन देने आया। और अनंत जीवन हमें कब मिलता है? जब हम अपने पापों से अंगीकार करते हैं, जब हम परमेश्वर के सामने पश्चाताप करते हैं, जब हम यीशु को अपने जीवन का उद्धार करता करके स्वीकार करते हैं और उसके रास्ते पर हम चलते हैं, अपना जीवन उसे देते हैं। वचन कहता है उसी वक्त हमें उद्धार मिल जाता है। यीशु उद्धार देने आया, वो अद्भुत काम करता है, अद्भुत काम करता है, वो छुटकारे भी करता है, चंगाई भी करता है। हमारी वो छोटी सी बच्ची चांदनी चलने लगी प्रभु की दया से, करता है वो अद्भुत काम। लेकिन यीशु मसीह की प्राथमिकता ये नहीं थी। यीशु की प्राथमिकता ये थी कि वो हमें पापों से, उन पापों से जो हमें नरक की ओर ले जाने लेके जा रहे थे, उनसे छुड़ाने के लिए संसार में आया और उसने हमें पापों से आजाद कर दिया। हालेलुया। लेकिन जब तक आप बाइबल पढ़ोगे नहीं, जब तक अच्छी शिक्षा को सुनोगे नहीं, तब तक ये ज्ञान आपको समझ में नहीं आएगा, तब तक आप इस रीति से चलोगे नहीं। सिर्फ नाम ले लिया, ज्ञान नहीं लिया, बहुत ज्यादा उतावले में हो, बहुत ज्यादा जल्दबाजी में हो, तो बस चंडीगढ़ ही जाओगे और कहीं नहीं जाओगे और कुछ भी नहीं पाओगे। प्रभु का ज्ञान अगर पाना है, स्वर्गीय ज्ञान अगर हमें पाना है, हमें बाइबल पढ़ने की जरूरत है, प्रभु का वचन पढ़ने की जरूरत है। सिर्फ अद्भुत कामों से प्रभावित मत होइए, चिन्ह और चमत्कारों से प्रभावित मत होइए। शैतान भी चिन्ह चमत्कार करता है, शैतान भी चिन्ह चमत्कार अद्भुत काम करता है। है ऐसी जगह जहां पर शैतान की अलग-अलग कार्य होते हैं और वहां पर अद्भुत काम होते हैं, ऐसी जगह। आप ये देखिए, जहां पर आप जाते हैं, जो शिक्षा आप YouTube पे सुनते हैं या कहीं भी सुनते हैं, आप ये ध्यान दीजिए, आपने जब तक आप ज्ञान प्रभु का नहीं पाया, वचन को अगर आप नहीं जानते, आप पहचान नहीं पाओगे सामने वाला सही बोल रहा है या नहीं बोल रहा है। आप पहचान नहीं पाओगे वो भविष्यवाणी जो कर रहा है वो सही कर रहा है या गलत कर रहा है। परमेश्वर की भविष्यवाणी परमेश्वर के राज्य के लिए होती है। किसके लिए होती है? परमेश्वर के राज्य के लिए। परमेश्वर अपने राज्य के लिए भविष्यवाणी करता है, वो भविष्यद्वक्ताओं के द्वारा बातचीत करता है। लेकिन आजकल वो भविष्यवक्ता दिखाई नहीं देते। आजकल भविष्यद्वक्ता पता है क्या है? अपने क्रे-, अपना कार्ड उठा लीजिए, अपनी पासबुक उठा लीजिए, आपके लिए प्रार्थना करने जा रहा हूं, आपके अकाउंट में मिरेकल मनी आएंगे, मिरेकल मनी आने वाले हैं, प्रार्थना कर रहा हूं। लोग अपनी पासबुक, अपने बैंक के कार्ड लेके बैठ जाते हैं। कहां लिखा है बाइबल के अंदर ऐसा?
कहां लिखा है? संसारिक ज्ञान हमें इस चीज की ओर अग्रसर करता है, स्वर्गीय ज्ञान हमें गलत शिक्षाओं की ओर कभी अग्रसर नहीं करेगा। याद रखिए, हमें परमेश्वर का ज्ञान प्राप्त करने की जरूरत है, हमें अपने जीवन को बदलने की जरूरत है। परमेश्वर का वचन हमारे जीवन को बदलता है, उसे जानिए। फालतू में अपना टाइम वेस्ट, अपना पैसा वेस्ट मत कीजिए। सीखिए, जानिए, अपने जीवन में उसे कार्य करने दीजिए। हालेलुया। संसारिक ज्ञान से स्वार्थ, झगड़ा और अनेक बुराइयां जीवन में आती हैं। बुराइयां ही होती हैं। आप थक हार के आप रोने बैठ जाओगे जब आपके पैसे, अ, गलत जगह पे लगेंगे और आप देखोगे कुछ नहीं हुआ। अगर वही पैसे आप किसी अनाथालय में दे देते, किसी विधवा को दे देते, किसी वृद्धाश्रम में दे देते, किसी जरूरतमंद को देते, तो खुदावंद खुश होकर वैसे ही तेरे जीवन को भर देता। लेकिन गलत जगह हम जब लेकर जाते हैं, वो पैसे का गलत इस्तेमाल है और ये स्वर्गीय ज्ञान नहीं सिखाता। और इसी वजह से हमारे जीवन में झगड़े और अनेक बुराइयां आती हैं, संसारिक ज्ञान की वजह से। लेकिन जो ऊपर से जो ज्ञान आता है, स्वर्गीय ज्ञान जो होता है, वो क्या करता है हमारी जिंदगियों में? देखिए, पढ़िए वचन को 17 में, पर जो ज्ञान ऊपर से आता है, ऊपर से कहां से? छत से? कहां से? स्वर्ग से, प्रभु के पास से। प्रभु स्वर्ग में परमेश्वर है। स्वर्ग से जो ज्ञान आता है, ऊपर से जो ज्ञान आता है, वो पहले तो बोलिए जोर से, फिर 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 आगे, और अच्छे फलों से लदा हुआ स्थिर और कपट रहित होता है। हालेलुया। तीसरा जो बात हम सीखते हैं, स्वर्गीय ज्ञान हमारे जीवन में शांति लेकर आता है। मैं क्यों बोल रहा हूं शांति लेकर आता है? क्योंकि ये ज्ञान कैसा है? पहली बात, सात बात यहां पर है, ठीक है, अपने हाथों को उठा लीजिए। ये ज्ञान ऊपर से जो ज्ञान आता है वो कैसा है? पवित्र है, मिलनसार है, कोमल है, विचारशील है, करुणामय है, अच्छे फलों से लदा हुआ है, स्थिर और कपट रहित है। हालेलुया। जिसके जीवन में ये ज्ञान होगा उसके जीवन में प्रभु की शांति होगी। इसलिए मैं कह रहा हूं कि स्वर्गीय ज्ञान हमारे जीवन में शांति को लेकर आता है। हालेलुया। हमने 14 में सीखा था कि हमारे अंदर अगर ईर्ष्या है, स्वार्थी मतलबीपन है, हम दावा करते हैं कि हमारे जीवन में आ, मतलब प्रभु का ज्ञान हमारे पास है, लेकिन फिर भी हमारे अंदर घमंड, झूठ, जलन आदि पाई जाती है। हम में से बहुत सारे भाई बहन होंगे मुझे मिला के भी, है ना। मैं बोलता हूँ मैं पास्टर हूँ, मैं शिक्षा देता हूँ, मैं लोगों को सिखाता हूँ, मेरे पास बहुत बड़ी कलीसिया है, लेकिन फिर भी मेरे जीवन में ऐसी बातें पा सकती हैं जो कि अनुचित हैं, जो कि गलत हैं, जो कि वचन के अनुसार नहीं है। हम दावा करते हैं, लेकिन ऐसा ज्ञान ऊपर से नहीं है आता। ये वो ज्ञान नहीं जो ऊपर से उतरता है। हमें ऊपर से आया हुआ जो संसारिक ज्ञान जो है हमें इस प्रकार का बनाता है, हमें मतलबी बनाता है, हमारे जीवन में अनेकों बुराई और बखेड़ों को उत्पन्न करता है। इसलिए मैंने कहा था संसारिक ज्ञान से स्वार्थ, झगड़ा और अनेक बुराइयां जीवन में आती हैं। ठीक है, अब अपने आप से हम पूछ लें कि मेरे को इतने साल हो गए चर्च में आते हुए, लेकिन फिर भी मेरे अंदर क्रोध है, फिर भी मैं लोगों की सफलता को देख के जलता हूँ, फिर भी मैं लोगों के जीवन में भरपूरी को देख के जलता हूँ, फिर भी मैं अपने भाई बहन से किसी से भी फालतू में वहीं जलता रहता हूँ, फिर भी झूठ बोलता हूँ, फिर भी मेरे अंदर घमंड है। कोई कोई तो कुछ भी नहीं है फिर भी घमंड है। क्यों मैं ऐसा हूं? अपने आप से पूछने की जरूरत है। बस उत्तर यही है कि आपने प्रभु के वचन को, प्रभु के ज्ञान को अपने जीवन में प्रभावशाली होने ही नहीं दिए, कार्य करने ही नहीं दिया। जब तक संसार के ज्ञान की पकड़ में रहोगे तब तक अपने जीवन में परिवर्तन नहीं प्राप्त कर पाओगे, तब तक प्रभु यीशु के जैसे हम बन नहीं पाएंगे। प्रभु की इच्छा यही है हम उसके जैसे बन जाएं। हालेलुया। और ये इस प्रकार जब हमारे जीवन में जलन होती है, घमंड होता है, ईर्ष्या होती है, हमारे जीवन में क्या लेकर आता है ये चीजें? हमारे ही जीवन का घमंड, हमारे ही जीवन की झूठ, हमारे जीवन की ईर्ष्या हमारे जीवन में झगड़े ले और बुराइयां लेकर आती है। झगड़े होते हैं हमारे जीवन में, हमारे परिवार में, हमारे अंदर की बुराइयों के कारण क्या होते हैं? झगड़े होते हैं। अनेक बुराइयों का सामना हमें करना पड़ता है अपने ही शब्दों के द्वारा, अपने ही कर्मों के द्वारा। अगर सही ज्ञान होता तो शायद हम वो कर्म ना करते। अगर सही ज्ञान होता तो हम झगड़े और अनेक बुराइयों में नहीं पड़ते। अगर हमें अपने जीवन में परिवर्तन चाहिए तो हमें वो ज्ञान चाहिए जो परमेश्वर की ओर से आता है, यानी कि ऊपर से आता है, वो जो बाइबल में परमेश्वर ने अपना लिखित वचन हमें दिया है। हालेलुया। ये परमेश्वर का जीवित कलाम है, परमेश्वर की प्रेरणा का लिखित रूप है। इसे पढ़ना जरूरी है। ये कैसा है?
ये हमारे जीवनों में स्वर्गीय शांति को लेकर आता है। ये पवित्र है। हालेलुया। ये पवित्र है, परमेश्वर का वचन पवित्र है। जब ये हमारे अंदर जाता है, हमें किसी भी पाप की ओर जाने से पहले ये हमें चैलेंज करता है, मत जा, गलत है, मत कर, ये गलत है। कितनी बार लोगों आपने आपके मन में ये चीजें आई हैं, हाथ उठाइए, आती हैं ऐसी बातें, मत कर, गलत है। ये वचन प्रभु का आत्मा है जो हमें प्रेरणा देता है, लेकिन फिर भी कई बार कर देते। परमेश्वर का वचन पवित्र है, ये जब अंदर जाता है ये आपको पाप की ओर जाने से रोकता है, ये आपको गलत अपशब्द बोलने से रोकता है, ये गलत विचारों से आपको रोकता है, क्योंकि ये पवित्र है। हालेलुया। ये मिलनसार है। मिलनसार मतलब सबके साथ प्रेम भाव से रहना सिखाता है, सबके साथ एक रिश्ते में रहना हमें सिखाता है। मिलनसार है, मेल मिलाप का जीवन जीने वाले हम बन जाते हैं। एक अच्छा रिलेशन डेवलप हमारा होता है जब ये ज्ञान हमारे अंदर होता है। मिलनसार, सबके साथ प्रेम भाव से मिलने वाला। हालेलुया। दुश्मन हो चाहे उसके साथ भी आप मिलनसार हो जाएंगे, क्योंकि बाइबल सिखाती है अपने दुश्मन को भी तुम क्या करो, प्रेम करो। ये कोमल होता है, आपको अंदर ये जब ज्ञान होता है, परमेश्वर का ज्ञान होता है, ये कोमल होता है, ये आपको कठोर शब्द इस्तेमाल करने से रोकता है। आपको पता चल जाएगा कि ये मैं बोलने वाला हूं, मन में आ गया, लेकिन आप रोक दोगे। प्रभु का वचन ऐसा मुझे अलाउ नहीं करता। आप ऐसे शब्द नहीं बोलेंगे जिससे किसी की आत्मा टूट जाए या किसी का जीवन, आ, दुखी हो जाए। ऐसे शब्द आप नहीं बोलोगे। विचारशील है, आप दूसरों के बारे में सोचने लगते हैं, दूसरों के जीवन के बारे में आप विचार करने लगते हैं, दूसरों की जरूरतों को आप समझने लगते हैं, दूसरों के दुखों में आप खड़े हो जाने लगते हैं, दूसरों के साथ आप मेल भाव से प्रेम करना आप सीख जाते हैं, विचार करते हैं आप। ये परमेश्वर का वचन है जो आपके जिंदगी में कार्य करता है। सोच के देखिए, जब हम अपनी मस्ती में मस्त रहते थे, लेकिन आज जब हम किसी के दुख को देखते हैं ना, अंदर आत्मा टूट जाती है और मन में आता है मैं क्या करूं इसके लिए, खास मैं इसके लिए कुछ कर पाता, और हम करते हैं जो कुछ हमसे हो पाता है। ये प्रेरणा परमेश्वर के वचन से आती है, वरना पहले आप ऐसे नहीं थे, ना मैं ऐसा था। विचारशील है, करुणामय है, दया, दया करने वाला, दया करने वाला है। जब परमेश्वर का वचन आपकी जिंदगी में आता है, आप लोगों पर दया, आपका मन, आपका हृदय नम्र हो जाता है, दया आपको आती है, आप दया करने वाले बन जाते हैं।
उसी दया से की प्रेरणा से आप माफ करना सीखते हैं। उसी दया की प्रेरणा से आप किसी के लिए उदार होना सीख जाते हैं, अपनी घटी में से भी किसी के लिए देना सीख जाते हैं। करुणा में दया करने वाले आप बन जाते हैं। जब ये वचन आपके जीवन में आता है, आपका जीवन अच्छे फलों से लदा हुआ होता है। कैसे फलों से? अच्छे फलों से लदा हुआ होता है। बुरे विचार, बुरी बातें आपके जीवन में नहीं रहती, अच्छे फलों से लदा हुआ होता है। क्या मेरा जीवन अच्छे फलों से लदा हुआ है? जब भी परमेश्वर का स्वर्गीय ज्ञान हमारे जीवन में जाता है, वो हमें स्थिर और कपट रहित बनाता है, हमें मजबूत करता है, विश्वास में मजबूत करता है, दृढ़ बनाता है। आपके जिंदगी का कपट खत्म हो जाता है, कपट रहित आप बन जाते हैं। ये है परमेश्वर के वचन की सामर्थ्य। यही तो बनना चाहते हैं हम। कितनी बार हम प्रार्थना करते हैं, प्रभु मुझे पवित्र बना। कितनी बार हम प्रार्थना करते हैं, प्रभु मुझे, मैं मिलनसार नहीं हूं, मुझे बहुत जल्दी मेरे झगड़े हो जाते हैं, मैं ऐसा क्यों, प्रभु मेरे जीवन को बदल, प्रभु मुझे कोमल बना, मुझे बात करना सिखा, मैंने कई बार बेइज्जती का सामना किया है मेरे शब्दों के कारण, मुझे कोमल बना। कितनी बार हमने प्रार्थना की है, प्रभु मैं दूसरों के बारे में सोचने वाला बन जाऊं, मैं बहुत स्वार्थी हूं। कितनी बार हम प्रार्थना करते हैं, प्रभु मुझे दया करना सिखा, जैसे तेरे अंदर दया है वैसी दया मेरे अंदर हो। कितनी बार प्रार्थना करते हैं, कितनी बार प्रार्थना करते हैं हम, प्रभु मेरा जीवन तेरे अच्छे फलों से लदा हो, मेरा जीवन तेरे अच्छे फलों से भर जाए। कितनी बार हम प्रार्थना करते हैं, कितनी बार हम बोलते हैं, प्रभु मुझे मजबूत बना, मुझे स्थिर बना, मेरे जीवन के कपट को मेरे अंदर से निकाल दे। कितनी बार हम प्रार्थना करते हैं, करते हैं कि नहीं है? हम प्रार्थना करते हैं। मैंने फर्स्ट शुरुआत में बोला था, जब तक आप उसकी अधीनता को स्वीकार नहीं करोगे, आपका जीवन ऐसा बनने वाला नहीं है। <clears throat> अब इन सात बातों को मैं रिपीट करता हूं। अपने आप से पूछना, क्या मैं पवित्र हूं? क्या मेरे शब्द पवित्र हैं? क्या मेरे विचार पवित्र हैं? क्या मैं मिलनसार हूं? क्या मैं कोमल हूं? क्या मैं विचारशील हूं? क्या मैं करुणामय हूं? क्या मैं अच्छे फलों से लदा हुआ हूं? क्या मैं स्थिर हूं और कपट रहित हूं? अपने आप से पूछना। अगर हो तो बहुत अच्छी बात है, खुदा आपको और आगे बढ़ाए। अगर नहीं है तो हमारे लिए सोचने की बात है, इतने साल हमने क्या किया, इतने साल हमने क्या किया। मैं मसीह परिवार में पैदा हुआ, मैंने इतने साल क्या किया अगर मेरा जीवन ऐसा नहीं बना? क्या किया मैंने? कुछ भी तो नहीं किया। क्यों?
नाम लिया था, ज्ञान नहीं लिया। प्रभु का ज्ञान लीजिए, प्रभु का ज्ञान सामर्थ्य है, आपके जीवन को बदलेगा। अठारह में लिखा है, मेल मिलाप कराने वाले उस बीज को जिसका फल धार्मिकता है, मेल के साथ बोते हैं। हालेलुया। किस बीज को? जो हमने ऊपर पढ़ा है सत्रह में, उस बीज को, परमेश्वर के वचन को, जो पवित्र है, मिलनसार है, कोमल है, विचारशील है, करुणामय, अच्छे फलों से लदा हुआ है, स्थिर और कपट रहित जो बनाता है, उस बीज को मेल भाव के साथ, मेल कराने वाले, मे-, मेल मिलाप वाले उस बीज का फल धार्मिकता के साथ बोते हैं। हालेलुया। जिन्होंने अपनी जिंदगी में इन चीजों को पाया है परमेश्वर के वचन के द्वारा, वो लोग इनको क्या करते हैं? बोते हैं। मैंने पा लिया, सामने वाले के जीवन में भी मेरे प्रभु का वचन होना चाहिए, वो उसको दूसरों के जीवन में बोते हैं। हालेलुया। लेकिन आपके पास अगर बीज नहीं है तो क्या बोओगे? कौन से प्रकार का बीज आपके पास है? स्वर्गीय बीज या संसारिक बीज? आप क्या बोते हैं लोगों की जिंदगियों में? नफरत, जलन, लड़ाई, झगड़े या प्रेम, शांति, धीरज, कृपा, भलाई? क्या बोते हैं? अपनी जगह पे खड़े हो जाएं।